हेलो गाईज आपको बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पे फ्रेंड्स आज की जो वीडियो होने वाली है उन लोगों के लिए होने वाली है जो सोशल मेडिया पे जो है काम करते हैं जैसे सोशल मेडिया में जैसे यूटूबर हो गया वीडियो बनाते हैं ट्विटर हो ग यूटूबर जो गौरव है वो यूटूबर है उनको जो है टैली पुलिस ने ज़ए वो अरेश्ट कर लिया है अब क्या मामला है क्योंकि टैली पुलिस ने अरेश्ट पहले मैं आपको वही चीजह बता देता हूं इन जनाप ने देखे क्या करा है मैं बता देता हूँ, यूटूबर जो है, इन जे नामने क्या करा है, कुतों को गुबारे में बांद कर उड़ाया, मैंने कुतों को गुबारे में एक मैं आपको फोटो दिखा देता हूँ पहले, यह आप फोटो देख सकते हैं, मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, यहाँ प पाल्दू कुत्वे से जो ऑि प्यार करते थे उन पे झो है और ये डैली पूल्सनें इनको गृतार किया है ओड़ को सथे उक्षा ऑड़ से एनोल जो है इनको एरेस्ट किया गे है अब मैं आपको पढ़के बताता हूँ क्या है पूरा मामला, ठीक है, क्या पूरा मामला है, मैं आपको वही पढ़के बताता हूँ, फोटू में भी आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, इन्होंने ये जो है ये social media पर post डाली थी, वीडियो डाली थी, जब अब जो है इन्हों गौरव को पुलिस ने गिरिफतार कर लिया है दर असल मानवीय नगरत थाने की पुलिस ने आरूपी गौरव को गिरिफतार कर लिया है खबरों के मताबित गौरव और उनकी माव को पुलिस ने पशू करता अधिनियम के तहत मामला दर्च किया गया है यानि इनके खिलाफ जो है वो कौन सा मामला दर्च किया गया है पशू करता अधीनियम जो है इनको मामला दर्च किया है और उनी के मामले पे इनको गरिफतार किया गया है दरसल गौरव ने अपने पालतू कुटे को एक गुबारे में गैस से भरे गुबारे में बांध कर वो उड़ाया और उसको दो माले यानि दो मंजिल तक उपर उचाला है न और ये इस वीडियो को जो है इन्होंने शोशल मीडिया पे भी जो है अब बंदे पे दिमाग देख पे अपलोड कर दिया है अब यूटूब में वो सक्त एक्षन पे आ गया है और जो भी भारत में पैट लवर थे उन पे इनके खिलाव ट्वेट किया है कि इनको जल से जल गरिफतार करना चाहिए तो डैली पुल्स ने भी जल से जल जल गरिफतार कर लिया है और ये बहुत दुखत वाली बात है कि ऐसा नहीं कहरना चाहिए था अगर मेरी भी माने तो इन्हों ने बहुत कलत किया है है कि आप ये देखें अगर वो पैड है या कुता है तो उसके अंदर भी देखिए वही है इंसायन थोड़ी भी बहुत गिए न में इंसायन नहीं थी अगर माले अगर वो उसकी मौत हो जाती है, अगर वो मर जाता है, है ना, तो ऐसा नहीं करना चाहिए था, अब इनको जो है, ग्रिफतार कर लिया है, अब मैं आपको भी जो है, यही राय देता हूँ, अगर आप भी देखें, आज कर टाइम पे जो है, वो सोशल मीडिया नहीं रहा है, अब आज कल आपको पता है, एक पारस नाम का लड़का था, उसको भी जो है पंजाब का रहने वाला था, उसने जो है कुछ गलत बोला था अंदरप्रदेश के, एमेले के खिलाफ, उनको भी जो है, अरिष्ट कल लिया है, और इनको जो गौरव है, इनको भी एरिष्ट कल से थे नाम धियान नेयाई उनको भी वहाँ पर घिया कहले गया है किसी के बारे में गलत पत्व बोलो है ना जैसा भी बुलो बस अच्छा ही बोलो है ना तो मैं आप से बस यही कहता हूं तो आपको जो आप इन यूटूबर से जो ऐसे ऐसी हरकते हो रही है उनसे जो बहुत सीख लेने की जो है वो जरूरत है ठीक है मैं और भी एक जो है आपको एंडी टीवी और और भी न्यूस के मादम से आपको दिखा देता हूँ यह देख लेजिए फ्रेंड्स यह जो है एंडी टीवी जो न्यूस चैनल है उन्होंने भी जो देखे यह खबर दी है हवा वाले गुबारे के सारे डॉक को बांदा फिर आस्मान में उड़ा दिया यूटूबर हुआ गरफतार मलब जो है काफी जो है इनके खिलाफ जो है वो खबरे है और इनको जो है कौन सी धारा में जो है वो अंडरेश्ट किया है वो भी आप देख सकते हैं 188, 269 और 34 धारा पशू करता अधिनियम की जो है इन पर धारा लगाई गई है यह देख लिजिए यहाँ पर देखें इनकी जो है यह फोटू है और आरोपी जो है यह गौरव है आरोपी का नाम जो है यह गौरव है और यह पालतू कुत्ते को हवा में उच्छाल रहे है तो यह खबर है यहाँ पर सारे न्यूस ने जो है अलग-अलग के तौर पर जो है इनको दी है और जो धारा है कौन से लगी है 188 जो आपके लिए जो इंपोर्टेंट है 188, 269 और 34 की जो धारा पे जो है इनको गिरफतार किया गया है तो देखिये फ्रेंट्स मैं आपसे बस इतना ही कहना चाहता हूँ अगर आप कोई भी सोशल मीडिया पे जो है वीडियो अपलोड करते है ठीक है फैंट तो आप जो है इन चीजों से जो जो है सीख लेंगे ऑना और ऐसी कोई गलती नहीं करना आपको भी अपने पढ़ाई में करना है अगर आप एक यूटूबर है यूटूब में जो है वीडियो बनाते हैं या शोशल मीडिया में काम करते हैं तो बहुत सो समझके काम करना है जो भी बोलते हैं किसी के बारे में कोई CMO परधान मनती नहीं हो कोई भी हो आपको किसी के बारे में गलत नहीं बोलना है बस सबसे पहले तो यही चीज है अनता गलत बोलो के तो वो शोशल मेडिया पर अगर पोस्ट हो गई है ना अगर वो ट बहुत जादा जो है आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है ठीक है फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स बस इसी के साथ मेरे को यही छोटी सी जानकारी देनी थी आपको कि जो बहुत शरम की बात है देखिए ऐना ऐसा भी हो रहा है ऐना ऐसा नहीं करना चाहिए था मेरी अगर माने तो ऐसा नहीं करना चाहिए था होप चलो जो भी हुआ है अब क्या करें कुछ नहीं कर सकते इस चीज का तो है ना चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं फिर और वीडियो के साथ आप ऐसी जो है देखते दिये चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर नहीं किया तो ह चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं और वीडियो के साथ और अपना ध्यान रखें घर पे रहिए शुक्षित रहिए धन्यवार फ्रेंड्स